आनन्द धाम की ओर धर्म प्रसंग में महापुरुष स्वामी शिवानंद जी महाराज, अध्याय इक्यावन, पृष्ठ संख्या एक सौ सत्तावन। बेलूर मठ, शुक्रवार 26 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस। इस अध्याय के पूर्व भाग में हमने सुना था कि वराहनगर अनाथाश्रम के एक संन्यासी बड़े ही दुखित मन से महापुरुष महाराज को आश्रम के एक अन्य संन्यासी की शिकायत कर रहे हैं। इस पर महापुरुष महाराज ने उन संन्यासी को सांत्वना दी और मार्गदर्शन देते हुए समझाया कि उन्हें थोड़ा दबना पड़ेगा, थोड़ा सेक्रीफाइस करना पड़ेगा और श्री ठाकुर के लिए यह सब सहन करना पड़ेगा। आइए अब हम इस वार्तालाप को आगे सुनते हैं। वह संन्यासी आगे कहते हैं, आप आशीर्वाद दीजिए जिससे ऐसा ही कर सकूँ। महापुरुष महाराज, खूब कर सकोगे, मैं तुम्हें आशीर्वाद देता हूँ बच्चा, खूब आशीर्वाद देता हूँ। तुम भी ठाकुर के पास अत्यंत कातर भाव से प्रार्थना करो, वे तुम्हें और भी शक्ति देंगे। तुम लोग उनके लिए सब छोड़कर आए हो, उनके लिए कुछ भी अदेय नहीं। पाँच व्यक्ति मिलकर यदि नहीं रह सकेंगे तो ठाकुर का कार्य कैसे होगा? उनकी ओर देखकर सब सहे जाओ, भला बुरा जो कुछ कहे। तुम सब लोग साधु हो, भला बनने के लिए, सत्य होने के लिए ही यहाँ आए हो। तुम्हारे जीवन में और कोई वासना नहीं, कामना नहीं। तुम लोग केवल उन्हीं उन्हीं को चाहते हो। कामकाज में थोड़ा बहुत झगड़ा झंझट हुआ ही करता है। यह होना कोई विचित्र नहीं, स्वाभाविक ही है। फिर भी वह सब तुम लोगों के अंदर रहता नहीं, आता है और चला जाता है, क्योंकि तुम्हारे जीवन का लक्ष्य है भगवान लाभ। तुम लोगों के भीतर ये सब शूद्र, राग द्वेष आदि आ ही नहीं सकते। हमारी तो यही धारणा है, और यह जो काम काज कर रहे हो सब सेवा ही तो समझ कर करते हो। इससे तुम्हारा मन दिन पर दिन शुद्ध होता जा रहा है। इसमें तुम लोगों की थोड़ी भी स्वार्थ बुद्धि नहीं है। फिर भी देखो, कामकाज के साथ साथ साधन भजन भी करना पड़ता है। जब कभी भी समय मिले बैठकर जप करो, ध्यान करो और हृदय से प्रार्थना करो। जब भी कभी मन में किसी प्रकार की दुर्बलता या अभाव मालूम हो, तभी ठाकुर के पास उसे व्यक्त करना। खूब व्याकुलता के साथ पुकारने से उनका उत्तर मिलेगा। नाम जप खूब करना, नाम के द्वारा देह मन शुद्ध हो जाता है, मन का मैल धुल जाता है।
तुम लोग साधु बनने के लिए सब छोड़ छाड़ कर यहाँ आए हो। भगवान लाभ ही है बच्चा तुम लोगों के जीवन का उद्देश्य। तुम्हारा आदर्श है निंदा स्तुति में संभाव, मौन रहना और जो मिल जाए उसी में संतुष्ट रहना। यह अवस्था। तुम लोग ठाकुर के भाव में रहोगे। किसने क्या कहा, क्या नहीं कहा, इससे तुम्हारा क्या प्रयोजन? यह उपदेश सुनकर संन्यासी ने ज़ोर से रुदन करते हुए महापुरुष जी के चरण पकड़ लिए और कहा, महाराज, ऐसा आशीर्वाद दीजिए जिससे निंदा स्तुति सब एक हो जाएँ, जिससे मैं केवल ठाकुर में मग्न होकर रह सकूँ। महापुरुष जी ने उन्हें जितनी सांत्वना दे देने लगे, वे उतना ही व्याकुल होकर करुण स्वर से बालक के समान रोने लगे। महापुरुष जी बोले, खूब होगी बच्चा, तुम्हारी यह अवस्था अवश्य ही होगी। ठाकुर की तुम पर कृपा है, इसीलिए वे तुम्हें अपने समीप खींच लाए हैं। कुछ क्षण बाद बड़े स्नेह के साथ बोले, इस समय थोड़ा मंदिर में जाओ, वहाँ बैठकर थोड़ा जप और प्रार्थना करो। इससे देखोगे कि मन बहुत हल्का हो गया है। बाद में ठाकुर का थोड़ा सा प्रसाद लेना, जब फुर्सत मिले इसी तरह बीच बीच में आते जाना। मठ में अनेक साधु ब्रह्मचारी हैं, सबके साथ मिलते जुलते होना। ओम श्री राम कृष्णार्पणमस्तु।